अब से पहला उपाय है किसी भी आई को और किसी भी बाप को, माने पिता को आई को और पिता को दोनों को अपने धीवन में एक चीज हमेशा ध्यान रखनी पढ़ेगी अब भी अगर उनको बच्चे स्वस्थ, पंत्रुष, पेजस्वी, सपस्वी, संसकारी और समाज का काप करने वाले ऐसे बच्चे अगर चाहिए तो उन बच्चों को पैदा करने से पहले उसका नियोजन करना पोड़ेगा बिना नियोजन के जो बच्चे होते हैं, वो ज़्यादा से ज़्यादा दाउन इबराहिम होते हैं ये मेरा पंद्रे साल का डाट्वी के पेशे का अनुवव है, तजुरवा है मेरे पास बहुत सारे मरी जाते हैं, जिनको अपने बच्चों से त्रास है और वो बच्चे इतने राटवाजी हैं, आई वडिल को पीट के, आई कुछ बोले उसको मारके, वडिल कुछ बोले उसको मारके, आई वडिल के कंट्रोल में नहीं रहते जब उन बच्चों के बारे में मैं पूरी हिस्ट्री लेता हूँ तो अंत में जाके पता चलता है कि वो बिना नियोजन के उत्पन हुए बाई एक्सिडेंट तो मेरा आप सभी को ये विनम्र मिलेदन है कि जिनको अपने बच्चे पेजस्ट्वी, तपस्ट्वी, संसकारी, समाच कर्मी, राष्टवादी, धर्व के प्रती स्रदा रखने वाले, आईवरली की सेवा करने वाले ऐसे बच्चे अगर चाहिए तो उसके लिए नियोजन करना पड़ेगा बिना नियोजन के वो बच्चे नहीं होते सबसे पहला सैसला आपको ये करना पड़े जैसे आप बहुत सारे काम के लिए नियोजन करते हैं घर बांगने के लिए नियोजन करते हैं कैसे करते हैं? एक-एक पाइसा बचा के जिसनी पगार है उसमें से पैसा काथ काथ के बचा बचा के घर बांदे का नियोजन हमारा होता है ऐसे ही हम नफ़ी के लिए बहुत सारे नियोजन करते हैं तो ऐसा ही नियोजन आपको करना है कि आफ़ मि जेरे लिए così ना हो dalla संस्कारी हो नहीं सकते और अज के समय में दुख और बुर्दयर की इस्तवी ऐसी ही है कि जादा बच्चे इसलिए आईवरिल भी परेशान है समास उनसे परेशान है देश भी उनसे परेशान ये त्रासवादी, आतंकवादी, देशद्रोही, ये सब हमारे ही अपने बीच के बच्चे हैं लेकर ये कैसे त्रासवादी हो गए, कैसे देशद्रोही हो गए, बिना नियोजन के होने के कार्ण तो नियोजन करना पड़ेगा और नियोजन में क्या क्या करना पड़ेगा सबसे पहला नियोजन पंसकारी बच्चा अगर चाहिए प्रतापी बच्चा चाहिए आपको समाज करनी चाहिए धर्मनिष्ट चाहिए राश्ट प्रेमी बच्चा चाहिए तो सबसे पहला नियोजन सैयम पालना पड़ेगा ये सबसे पहला नियोजन बिना सैयम के अच्छे बच्चे नहीं हो सकते तो सैयम आपको अपने धीवन में रखना पड़े और वो सैयम रखने का तरीका चाहे सैयम रखने का बहुत सरन तरीका है ज्यादा समय ब्रह्मचरी का पालियन करना है तो अभी जो खीरे लोगी और अन्योक्ता अभियास है विज्ञान का अभियास है तो अभियास के हिसाफ से मैं ज्ञानकरी देना चाहता हूं इस ज्ञानकरी को आप गंभीता से सुने इस्त्री के लिए संयम पालना बहुत आसान है, पुरुष के लिए नहीं है, बाने जा है, ब्रह्मचरिका पालन किसी इस्त्री को करना हो, तो वो बहुत आसानी से कर सकती है, पुरुष के लिए ये संभव नहीं होता है, इसलिए कि ईश्वर में इस्त्री का शरीर ऐसा बनाया है जो पुरुष से ज़्यादा अच्छा है क्वालिटी में कुछ ऐसे हार्मोंस हैं कुछ ऐसे केमिकल्स हैं जो इस्त्री शरीर में ही हैं पुरुष शरीर में नहीं है और वही हार्मन इस्त्री को भ्रह्मचर पालन करने में मदद करते हैं तो इस्त्री को भ्रह्मचर पालना अगर करनी है तो वह उसके लिए बहुत सहज है, सरल है, बहुत आसानी जैसे हमारे जीवन के बहुत सारे काम हम सहजता से और आसानी से करते हैं वैसे ही ब्रह्मचरिका पालन और संयम का पालन किसी भी इस्त्री को बहुत आसाल है, पुरुष्ट को उसके लिए प्रयास करना पड़ता है, इस्त्री वो बिना प्रयास के ही कर सकते हैं, तो मैं ये बात जो कह रहा हूँ, वो सब भारियों के लिए कह रहा हूँ, कि अगर अ मतलब चाहे, इसका मतलब सीधा सा ये है, कि आप अपने जीवन का थोड़ा ऐसा नियोजन करो, जिसमें ज्यादा आपको इस्त्री के साथ संसर्ग ना करना पड़े, साल में एक या बोबार करें तो सकते हैं, नहीं तो महिदे में सिर्फ एक बार, ऐसा आपको अपने धीव संकल्प के लिए आपको एक आउशदी की मदब लगे भी, तो वो आप याद रखिए, वो आउशदी है, आयल का रख, आयल, अद्रक, तो अद्रक का चुकड़ा अगर मूने रखते चूशते रहें, तो ये हमारे संकल्प को मजबूत करने में बहुत मुदित करता है, किसी संकल्प के पीछे नहीं भागने का संकल्प हो, अपने जीवन में साधारन सरीके से रहने का संकल्प हो, ये सभी संकल्पों में मदब करता है, तो हमें अच्छी संतान के लिए संयम का फालन गम्मचर की मदब से करना है, और कोशिश करनी है, कि साल में एक या दो बार, नही तो महिने में ज्यादा से ज्यादा योग्पा ये आपको करना है सुरुषों को इस्तुरियों के लिए ये सहज है चरल है क्योंकि भगवान ने उनको कुछ ज्यादा गुण दिये हैं उनमें से एक गुण ये है अब ये गुण होने का एकी कारण है मैंने बताया कि उनके शरी का नियोजन करना है और नियोजन इस तरीकों से करना है सहला कदम उस नियोजन का संक्रम करना ब्रह्मचरिका है